इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Maclar 500 Tablet एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका उपयोग बैक्टीरिया के कारण होने वाले कई अलग अलग इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जा सकता है। इनमें श्वसन तंत्र, कान, नाक, गले, फेफड़े और त्वचा के संक्रमण शामिल हैं। यह एच पाइलोरी नामक बैक्टीरिया के खिलाफ भी प्रभावी है, जो पेप्टिक अल्सर रोग से जुड़ा है। यह संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया की ओर वृद्धि को रोकता है और आपके संक्रमण का इलाज करने में मदद करता है। यह दवा आमतौर पर आपको बहुत जल्दी बेहतर महसूस कराती है। हालांकि, जब तक आप बेहतर महसूस करते हैं, तब तक आपको इसे तब तक लेना जारी रखना चाहिए, ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Maclar 500 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। टायरामाइन युक्त भोजन जैसे चीज़, स्मोक्ड फिश, मीट और कुछ प्रकार की बियर के साथ Maclar 500 Tablet से बचें। Maclar 500 Tablet एक एंटीबायोटिक है। यह महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर काम करता है। इस प्रकार यह बैक्टीरिया को बढ़ने से रोकता है और संक्रमण को फैलने से रोकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।